hello viewers, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो चलिए आज हम सुबह से अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज हमारे यहाँ का मौसम कुछ इस तरह है, तेज़ बारिश हो रही है। फ्रेंड आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। फ्रेंड मैं भी ये चाहती हूँ कि मेरी भी एक youtube की फैमिली हो और मैं वो हर बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ जो मेरी लाइफ में होती है। इसलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरी फैमिली youtube की और भी बड़ी हो और मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगे वीडियोस बनाने में और मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आऊँ। चलिए अब मैं बना लेती हूँ चाय। चाय पीने के बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अपनी शॉपिंग कि मैं मार्केट गई थी तो वहाँ से क्या-क्या लेकर आई हूँ। आपको आगे सब कुछ देखने को मिलेगा फ्रेंड, तो वीडियो में बने रहें, फुल वीडियो वॉच करें। शॉपिंग पे हम एक दिन पहले गए थे। फ्रेंड ये वीडियो आपको एक दिन लेट मिली है, नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से मैं एक दिन वीडियो अपलोड नहीं कर पाई हूँ। देखिए अब यहाँ पर हमारी चाय बन चुकी है। फ्रेंड आप लोगों में से जिसको भी चाय पीना पसंद है तो आप कमेंट में यस ज़रूर लिखें। और अब देखिए कि हम मार्केट से क्या लेकर आए हैं। तो है ये दो हॉटपॉट सेट, एक बड़ा हॉटपॉट है और एक छोटा है। इसका सेट हम लोग लेकर आए हैं। ये देखिए अंदर से ये स्टील में और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, इसकी प्लास्टिक अच्छी है, काफ़ी अच्छी है इसकी प्लास्टिक। इस तरह से है, हम फ्रिज में भी इसमें कुछ भी स्टोर करके रख सकते हैं। इसके बाद आती है देखिए ये ट्रे सेट। ट्रे सेट एक हम टू कप के लिए लेकर आए हैं और एक ये है बड़ी और ये है उससे भी बड़ी। और फ्रेंड ये हमें मिली है वन ट्वेंटी रुपीज़ की। और ये देखिए ये हमारे पास, ये हम इसे पहले लेकर आए थे, अभी लेकर नहीं आए हैं। इसके साथ है ये चार बाउल, इस तरह से, इस तरह से ये सेट है। ये भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। इसके बाद देखिए मैंने ली थी अपने लिए एक ये ड्रेस जो है वाइट, इस पर है ब्लू कलर की प्रिंट और ये ड्रेस है जॉर्जेट में। नीचे इसका जो घेरा है वो है क्रश में।
इसका कपड़ा जो फैब्रिक है वो क्रश किया हुआ है और देखिए आस्तीन में कुछ इस तरह से इसके सल दी हुई है और नेक भी इसका अलग डिज़ाइन में है ये इस तरह से। और इसके साथ मैंने ली थी ब्लू कलर की, नेवी ब्लू कलर की जीन्स, जो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी फ्रेंड। अगर आप लोगों को मेरी ये ड्रेस अच्छी लगे तो आप इसका प्राइस मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब फ्रेंड मैं आप लोगों को पीले दांतों को वाइट करने का एक ज़बरदस्त नुस्खा बताने जा रही हूँ, जिसके लिए हमें लेना है एक चम्मच बेकिंग सोडा और लेनी है थोड़ी सी हल्दी। फ्रेंड इसमें आप अपना कोई भी पेस्ट ऐड कर सकते हैं जो आप यूज़ करते हैं। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है नारियल तेल। नारियल तेल भी आपके घर में जो भी अवेलेबल हो, जिस जिस भी ब्रांड का, आप उसे ले सकते हैं। इससे आपके दांतों में काफ़ी ज़्यादा शाइनिंग आ जाएगी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। इसके बाद आपको इसमें लेमन डालना है। देखिए इस तरह से आप इसमें नींबू डालें और ब्रश की मदद से अच्छी तरह मिक्स करें और अपने दांतों पर अच्छी तरह से लगाएं। देखिए फर्स्ट बार में ही आपको रिज़ल्ट दिखेगा, आपके दांत काफ़ी ज़्यादा चमक जाएंगे। देखिए फ्रेंड, अब मैंने यहाँ पर ये ऑनलाइन टेप मंगाई थी, फ्लोर टेप। तो इससे मैंने सुना है कि ये दो तीन दिन में ही फ्लोर पे से निकल जाती है, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसका मैं पहले टेस्ट करूं। अगर ये फ्लोर पर अच्छे से टिकेगी तो ही मैं इसे फ्लोर पर लगाऊंगी, नहीं तो मैं इसे अपने घर की दीवारों पर डिज़ाइन बना लूँगी। तो इस तरह से मैंने इसे दो तीन दिन के लिए टेस्टिंग के लिए लगाई है, देखते हैं। अब यहाँ पर मैं बना रही हूँ bhutte ki sabji, भुट्टे के दानों की सब्ज़ी। तो यहाँ पर हमने लिए हैं नरम दानों के भुट्टे, इन्हें अच्छी तरह से घिस लेंगे। पहले भुट्टों को अच्छी तरह से साफ़ कर लें। साफ़ करने के बाद इसे घिसनी में, आपके पास या खोपरा घिसनी या जो भी है, उसे आप इसे अच्छी तरह से घिस लें। इसका ज़्यादा बारीक पेस्ट हमें नहीं बनाना है। इसके बाद हमें लेनी है एक प्लेट प्याज। तेल इसमें हम नॉर्मल कम ही तेल डालेंगे, ज़्यादा तेल हमें इसमें नहीं डालना है। तेल गर्म हो जाए इसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। देखिए प्याज हमें इसमें थोड़ी ज़्यादा डालनी है, एक प्लेट प्याज डालनी है। प्याज को हमें अच्छी तरह से तलना है, ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है।
देखिए अब यहाँ पर प्याज ब्राउन हो गई है। प्याज ब्राउन होने के बाद हमें इसमें दो छोटे चम्मच लहसुन का पेस्ट डालना है। सिर्फ लहसुन का पेस्ट डालना है फ्रेंड हमें इसमें, और इसमें हमें नमक डालना है। इसके बाद हमें इसमें दो मिनट तक इसे फ्राई करना है ताकि लहसुन और प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। इसे हमें दोनों को डालने के बाद पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है। फ्रेंड हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर पाँच से छः मिनट तक के लिए इसका मसाला भूनना है। मसाला भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने भुट्टे के दाने घिस कर रखे थे। देखिए हमें इस तरह से ये भुट्टे के दाने इसमें डाल देंगे। भुट्टे के दाने डालने के बाद हमें अच्छे से मसाले के साथ इसे मिक्स कर देना है और 10 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर ढक कर रख देना है ताकि भुट्टे अच्छे से गल जाएं और पक जाएं। मतलब भुट्टे में कच्ची स्मेल ना आए, वो अच्छे से पक जाएं। देखिए अब हमारी bhutte ki sabji बनकर तैयार है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friend watching my videos.